डियर स्टूडेंट, मैं विद्यासागर और आप देख रहे हैं vsk vidyasagar singh का चैनल। तो देखिए, आज की वीडियो में हम बताएंगे आप लोगों का काव्यखंड, जो कि पाठ दो गोधूलि किताब से है। काव्यखंड पाठ दो, यानी पाठ का नाम है प्रेम अयनी श्री राधिका करील के कुंजन ऊपर बरायो, जिनके लेखक हैं रसखान। तो सबसे पहले रसखान के जीवन परिचय के बारे में जानेंगे, उसके बाद हम जानेंगे पाठ के बारे में, और उसके बाद इस पाठ से जो भी आप लोगों को एग्जाम में प्रश्न उत्तर पूछता है उसके बारे में जानेंगे। तो चलिए हम लोग जान लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए रसखान, ठीक है, हिंदी साहित्य का भंडार करने में जिन मुसलमान कवियों ने योगदान दिया है उनमें रसखान सबसे प्रमुख हैं। ये जन्म से पाठन थे। इनके जन्म सन सोलह सौ पंद्रह में दिल्ली में हुआ। ऐसे दस अगस्त सोलह सौ पंद्रह कहा जाता है, लेकिन दस अगस्त कहीं जिक्र नहीं किया गया है, इसलिए आप लोग सोलह सौ पंद्रह ईस्वी याद रखिएगा, लेकिन दस अगस्त याद करना कोई ज़रूरी नहीं है। इनका दिल्ली के शासक वंश से संबंध था। जब इन्होंने देखा कि राजगद्दी के लिए मार काट हो रही है तो उन्होंने शाही वंश से नाता तोड़ लिया। इसके मन में भक्ति का संचार हुआ और वे वृंदावन जाकर रहने लगे। वहीं सोलह सौ पचासी ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई बताई जाती है। वहाँ सोलह सौ पचासी ईस्वी में रसखान की मृत्यु भी हो, हो, हो गई थी बताई जाती है। प्रारंभ में रसखान बड़े शरीक थे, सौंदर्य और प्रेम के मतवाले थे। कहते हैं कि सुजान नामक किसी स्त्री से बहुत प्रेम करते थे, किंतु उस स्त्री के विश्वघात से उनके हृदय में बहुत आघात लगा। वे विरह में उनकी नाम लेकर गाते थे। एक बार कृष्ण भक्त के मुख से कृष्ण के रूप माधुरी के मधुर पद सुनकर उनका हृदय बदल गया। उनकी प्रेम भावना अलौकिक हो गई और वे भी श्री कृष्ण के मोहक रूप में दिव्य गुणों का गान करने लगे। रसखान की दो रचनाएं बताई जाती है, सुजान रसखान और प्रेम वाटिका। इन दोनों में सौंदर्य और प्रेम के मोह के वर्णन इन्होंने किया है। प्रेम के अलौकिक रूप से सूक्ष्म चित्रण इनकी कविता में मिलता है। इनका भाषा सुमधुर वज्र भाषा है, जिसमें संगीतात्मक प्रवायत्मा इनका एक एक स्वयं रस से ओतप्रोत है, इसलिए इनका नाम रसखान उचित ही है। तो इनके बात जो रसदार लेखा था तो इसलिए इनका नाम रसखान रखा गया है। रचनात्मक विशेषता एवं भाषा शैली, देखिए रसखान द्वारा लिखा गया रचना रसखान ने कृष्ण का लीलागान पदों में नहीं, समयों में किया है। रसखान सवैया छंद में सिद्ध थे, जिनमें सरस, सहज, प्रवाहमय सवैये रसखान के हैं, उतने शायद ही किसी अन्य हिंदी कवि के हो। रसखान का कोई सवैया ऐसा नहीं मिलता जो उच्च स्तर का न हो। उनमें समयों की मार्मिकता का आधार दृश्यों पर बाह्यांतर स्थितियों की योजना में है। वहीं रसखान के समयों के ध्वनि प्रवाह की अपूर्व माधुरी में है। वज्र भाषा का ऐसा सहज प्रहार अन्यत्र दुर्लभ है। रसखान सूफियों का हृदय के कर कृष्णा की लीला पर काव्य रचते थे। उनमें उल्लास, मदकता, उत्पादकता तीनों का संयोग है। उनकी दृष्टि रचनाओं का मुग्ध होकर भारतेंदु हरिश्चंद्र ने कहा था, इन मुसलमान हरिजन पै कोटिन हिंदू बरियो। कविता परिचय। तो देखिए इस कविता में क्या क्या गया, कविता के बारे में जान लीजिए, इस कविता में क्या आपको बताया जाएगा। प्रस्तुत पाठ है रसखान के दो पद संकलित हैं। प्रथम पद दोहे और सोरठ छंद में है। इसमें राधा और कृष्ण के प्रेममय युगल रूप से अति हृदयहारी वर्णन है। इसमें राधा कृष्ण के मनोहर रूप पर कवि के रसिक हृदय की रिझ व्यक्त हुई है। तो सवैया छंद में रचित दूसरे पद में कृष्ण तथा वज्र के रूप में वज्र प्रति कवि हार्दिक उद्गार प्रकट करता है कि वह हर स्थिति में वज्र में जाना चाहता है। इसमें वज्र के प्रति कवि का भावपूर्ण समर्पण व्यक्त है। हिंदी साहित्य में कुछ ऐसे मुसलमान कवि हुए जिन्होंने हिंदी के उत्थान के अपूर्व योगदान दिए हैं और उन कवियों का रसखान नाम भी आदर के साथ लिया जाता है। रसखान सवैया छंद के प्रसिद्ध कवि थे। जितने सरस, सहज, प्रवाहमय सवैये रसखान के हैं, उतने शायद ही किसी अन्य कवि के हों। उनका समय एवं मार्मिकता के आधार दृश्यों को बाह्यांतर स्थितियों में योजना में है। रसखान ने सूफियों का हृदय लेकर कृष्ण की लीला का काव्य रचना की है। उन्होंने उल्लास, मदकता और उत्पादकता एवं मणिकांचन योग संयोज्य है। प्रस्तुत दोहे और समय में कवि ने कृष्ण के प्रति अटूट निष्ठा को व्यक्त किया है। राधा कृष्ण के प्रेममय युग रूप पर कवि के रसिक हृदय का भावना व्यक्त होती है। पहले पद में कवि ने प्रेम रूपी वाटिका में प्रेमी और प्रेमिका का मिलन और उसके अंतर्मन में उठने वाले चाले भावों को सजीवा चित्रण किया है। माली और मालिन के रूपक देकर कृष्ण वाली कृष्ण एवं राधा के मिलाप का तारतम्य बना दिया है। देखिए, माली को बना दिया था कृष्ण और मालिन को राधा। प्रेम का खजाना संयोग वाली राधा कृष्ण के रूपों में वशीभूत है। एक बार मोहन का रूप देखने के बाद अन्य रूप में आसक्ति नहीं होती है। प्रेमिका चाहकर भी प्रेमी से अलग नहीं हो सकती है। दूसरे पदों में देखिए, पहला पद तो हम जानेंगे, पहला पद में इतनी बातों को बताया गया है। रसखान के दूसरे पद जानिए। रसखान पुष्टि में मरमा में दीक्षित कृष्ण भक्त कवि हैं। कृष्ण पर वे फिदा हैं। कृष्ण के साथ उनकी एक एक वस्तु कवि के सर्वाधिक प्यारी है। वे केवल कृष्ण की ही नहीं, उनकी हर वस्तु को महिमा और उनके जुड़ी अपनी आकांक्षा की वर्णन करते हुए नहीं थकते। वे प्रस्तुत समयों में अपनी ऐसी ही आकांक्षाएं व्यक्त करते हुए कहते हैं, मुझे अगर कृष्णा की लकुटी और कंबली मिल जाए तो तीनों लोक उन न्यौछावर कर दूं। अगर केवल नंद बाबा की वे गायें चराने को मिल जाए जिन्हें कृष्ण चराते थे, वे आठवीं सदियों और नवी निधियों के सुख को भी भूल जाएं को उनके लिए। और तो और अगर उन आँखों से कृष्ण के लीला केंद्र ब्रजभूमि के बनबाग और तालाबों को देखने को मिल जाए तो सैकड़ों इंद्रलोक उन पर कुर्बान कर दूं। तो देखिए, इस पाठ में इतना बताया गया है, यानी कृष्ण भक्त के बारे में बताया गया है, जो कि रसखान कृष्ण भक्त हैं। तो देखिए, इस पाठ से आप लोग परीक्षा में इस तरह से क्वेश्चन आने वाला है। तो देखिए, इन मुसलमान हरजन पै कोटिन हिंदू वरे, ये किस कवि के लिए कहा गया है? तो ये कहा गया है रसखान के लिए। ये क्वेश्चन आंसर है आपका, तो रसखान आप लोग का आंसर आ जाएगा। देखिए, जो भी इस वर्ष आने वाला है सारा इस पार्ट से भी आई क्वेश्चन हम बता दे रहे हैं, इसी में से कोई आएगा, इससे बाहर नहीं आ सकता है। रसखान का रचना काल था, क्या था? तो जहांगीर का, का राज्यकाल। जहांगीर जहाँ राज्यकाल, जहांगीर के समय में जब जहांगीर राजा था। रसखान द्वारा रचित ग्रंथ है, तो ये देखिए प्रेम वाटिका है। रचित ग्रंथ का है प्रेम वाटिका, ठीक है। रसखान की इष्ट थे, तो देखिए रसखान के इष्ट थे, इष्ट थे मन नज़दीकी थे, जो जिससे प्रेम करते थे। रसखान किससे प्रेम करते थे? तो वो भगवान श्री कृष्ण से। सुजान रसखान के रचनाकार कौन है? तो सुजान रसखान के रसखान है, ठीक है। रसखान किस प्रकार की रचना में सिद्ध थे? तो समया छंद के।
लकुटी का अर्थ क्या है? तो लकुटी का अर्थ है छोटी लाठी। छोटी लाठी लेकर, लकुटी लेकर भैंस चराने जाते थे। नंद नंद किसे कहा गया है? नंद नंद कहा गया है श्री कृष्ण को, नंद बाबा के जो सुपुत्र थे। अयनी का अर्थ क्या है? इसे प्रेम अयनी है ना श्री राधिका, तो अयनी का अर्थ है खजाना, ठीक है। प्रेम वाटिका किस प्रकार की रचना है? तो ये है प्रेम निरूपण संबंधी, यानी प्रेम को दर्शाता है। सुजान रसखान की किस प्रकार की रचना है? तो ये है कृष्ण की भक्ति संबंधी। कौन सी कृति रसखान की नहीं है? तो देखिए इसे ऑप्शन भी मांग चले दे, दे सकता है। इसे देखिए प्रेम फुलवारी, प्रेम वाटिका, अष्टधाम, सुजान रसखान। तो देखिए प्रेम फुलवारी नहीं है, लेकिन ये तीनों है। कौन कौन जान लीजिए ध्यान से, प्रेम वाटिका, अष्टधाम, सुजान रसखान, ये तीनों रसखान के रचना का रचना है। मानसी के मनमानी के में कौन सा अलंकार है? तो ये है रूपक। रसखान किस काल के कवि हैं? तो ये हैं भक्ति काल के, यानी जब जब कृष्ण को की भक्ति महिमा गाई जाती थी उसी समय के कवि हैं। प्रेम अयनी श्री राधिका में कितने दोहे संकलित है? तो ये है चार, ठीक है। रसखान हिंदी के लोकप्रिय कवि हैं, जातीय कवि हैं, जातीय लोकप्रिय। रसखान ने श्री कृष्ण की लीला गान किसमें किया है? तो ये किया है समयों में। आधुनिक काल में साहित्यकार है कौन है? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र। प्रेम मोरन का अर्थ होता है, तो प्रेम मोरन का होता है प्रेम के रंग। माली मालिन कौन सा समास है? तो माली मालिन है द्वंद्व समास, इन दोनों का बराबर अधिकार है। तो माली किसे गया कहा गया है? तो माली कहा गया है श्री कृष्ण को, और मालिन तो मालिन कहा गया है राधा को। तो ठीक है, इस वीडियो से इतना ही प्रश्न और बात जाने। तो चलिए अगले वीडियो में हम लोग जानेंगे। तो हाँ, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और ये वीडियो लाइक भी कर दीजिएगा, और ये वीडियो अपने दोस्त के पास या भाई बहन या दसवीं के या बारहवीं के एग्जाम जो भी लोग देने वाले हैं उनके पास वीडियो फटाफट शेयर कर दीजिए। तो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।